हेलो, welcome back. तो आज मैं बेसन की लड्डू की वीडियो लेके आई हूँ। तो मैंने सोचा कि आज संडे है तो सब घर पे है तो कुछ मीठा बन जाए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। एकदम सिंपल और एकदम टेस्टी बेसन की लड्डू की रेसिपी है। तो चलिए आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। सबसे पहले तो मैंने 250 फिफ्टी के कप से कोई भी कटोरी या कप ले लीजिएगा, हम आपके उसी हिसाब से सारी चीज़ें आप मेजरिंग करना है आपको। तो मैंने दो कप मैंने बेसन ले लिया है। हर जगह पे बारीक बेसन से ही बनाते हैं, जिसको बारीक बेसन नहीं मिल रहा है तो अपना नॉर्मल जो बेसन आता है ना वो भी, इससे भी आप एकदम टेस्टी लड्डू बना सकते हैं। तो सबसे पहले तो उसी कप से मैं दो कप बेसन ले लिया था और फिर मैंने उसी कप से मैंने थ्री फोर्थ कप जितना मैंने घी ले लिया है। तभी हमें तीन टेबल स्पून मैंने बचा लिया है, बाकी का पूरा घी इसमें अंदर ऐड कर लेंगे। अगर आपको कम लग रहा है तो बीच बीच में हम ऐड करते जाएंगे। तो अभी आपको बिल्कुल ऐड नहीं करना है। और बेसन को हमें लो फ्लेम पे जितना हो सके उतना लो फ्लेम पे कीजिएगा तो ही बेसन अच्छे से भुनेगा और अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आप हाई फ्लेम पे बेसन को भूनोगे तो एकदम कच्चा रह जाएगा और मुंह में चिपकेगा। तो ऐसा आपको नहीं करना है, लो फ्लेम पे करना है। जितना आप लो फ्लेम पे करोगे उतना ही हमारा टेस्टी लड्डू बनेगा। तो इसको भूनने में हमें 20 से 25 मिनट का टाइम टाइम लगेगा। तो आप देख सकते हैं अभी अच्छे से घी सब सेपरेट होने लगा था। तो अभी थोड़ा सा घी कम लग रहा था, मैंने तो एक टीस्पून जितना मैंने घी ऐड कर लिया है। तो इसे अच्छे से मिक्स, ज़्यादा घी हमें ऐड नहीं करना है क्योंकि आपको लड्डू बनाएंगे तो टाइम पे आपको प्रॉब्लम आएगा, इसलिए आपको ज़्यादा घी अभी ऐड नहीं करना है। अगर आपको ऐसा अगर आपको लग रहा है लास्ट में लड्डू बनाते टाइम कि घी ज़्यादा हो गया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फ्रिज में एक दो मिनट के लिए रख लीजिएगा तो घी सेट हो जाएगा। तो उसके बाद आप लड्डू आराम से बना सकते हैं। तभी आप देख सकते हैं हमारे बेसन का कलर एकदम चेंज हो चुका है, एकदम ब्राउनिश कलर का हो चुका है। तो हमारा बेसन अच्छे से भून चुका है। तो अभी थोड़ा सा और भी हम कर लेंगे कलर इसका। तो इस तरह से तो आप देख सकते हैं लो फ्लेम पे मैंने किया है। अभी हमें बिल्कुल घी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, इतना घी इनफ है। तो आप देख सकते हैं मैंने लो फ्लेम पे एकदम अच्छा कलर आ चुका है। अभी गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे, अभी इसे एकदम ठंडा होने देंगे। अभी हम उसके अंदर शुगर ऐड नहीं करेंगे। अभी आप शुगर ऐड करोगे तो एकदम मेल्ट हो जाएगा, तो अब लड्डू बने नहीं बना पाओगे। तो इसलिए मैंने एकदम से ठंडा कर लिया है। तो उसके बाद मैंने इसके अंदर इलायची पाउडर ऐड कर लिया है और जो मार्केट में हमें मिलता है ना, जो शुगर पाउडर मिलता है, उसे मैंने ऐड कर लिया है। अगर आपको उसके वो आपके पास नहीं है तो अपना जो नॉर्मल शुगर आता है तो उसे आप मिक्सी के जार में पाउडर फॉर्म में कर लीजिएगा, तो उसे भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। तो मैंने जो मार्केट वाला मिलता है ना उसे मैंने डेढ़ कप, जो कप से आपने मेजरिंग लिया था ना बेसन, उसी कप से डेढ़ कप मैंने पहले एक कप लिया था, फिर आधा कप फिर से मैंने ऐड कर लिया है। तो इस तरह से मैंने उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद में आप लड्डू उस तरह से बना लीजिएगा और हाथ में इस तरह से एकदम रोल रोल कर कीजिएगा ताकि एकदम शाइनिंग लगे, ऊपर जो एकदम शाइनिंग जैसा आता है ना वैसा हो जाए। और उसके बाद में आप काजू और पिस्ता से इस तरह से ऊपर गार्निशिंग कर सकते हैं। अगर आपको अभी इस तरह से एकदम से लग रहा है कि अब ये थोड़ा सेट होने हुआ है, एकदम लूज़ लग रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाहर ही आप एक दो मिनट के लिए रहने दीजिएगा तो अपने आप ही सेट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं हमारा टेस्टी लड्डू, बेसन का लड्डू सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। घर पे ज़रूर ट्राई करके अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छे लग रहे हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं। Bye friend.